नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चनल अल्टिमेट नॉलिश पर दोस्तों आप सब लोगों ने फिल्मों में इस बात को बहुत अच्छे से देखा होगा कि पुलिस हमेशा ही वारदात वाली जगा पर देर से पहुंचती है या फिर कभी कभी पुलिस जल्दी प भग नामुम्किन माना जाता है क्योंकि ये पुलिस अपराधी को पकड़ने के लिए दुनिया की सबसे महंगी और तेज गाडियों का इस्तेमाल करते हैं तो आईए बिना किसी देरी के सुरू करते हैं आज का अपना वीडियो और जानते हैं दुनिया की कुछ सबसे पुलिस के बारे में नमबर एक यू के यानि के युनाइटेट किंगडम की पुलिस किसी भी अपराधी को पकड़ने के लिए एरियल एटम कार का परियोग करती है ये कार मेह 2.5 सेकिंड में 0 से लेकर के 100 किलो मिटर की स्पीड पकड़ लेती है और इस कार की अजिकतम स्प पाना लगभग असंबव है नंबर दो इटली की पुलिस किसी भी अपरादी को पकड़ने के लिए लेंबॉर्गीनी हुराकान का प्रियोग करती है ये कार अपने आप में एक सूपा लगजरी कार मानी जाती है जिसका प्रियोग इटली की पुलिस के द्वारा किया जाता है ये कार 3.92 सेकिंड में जीरो से लेकर के 100 किलोमेटर की स्पीड पकड़ लेती है और इस कार की टॉप स्पीड है 325 किलोमेटर प्रती घंटा जर्मानी की पुलिस अपराधियों की धर पकड़ के लिए R8 GTR का प्रियोग करती है जो की अपने आप में एक सूपर कार है और कंपनी ने इसके अंदर कुछ मोडिफिकेशन करने के बाद इसे पुलिस को सौपा था इस कार की टॉप स्पीड 325 किलोमेटर प्रती घंटा है अ दुबई की पुलिस किसी भी अपराधि को पगड़ने के लिए बुगाटी वेरोन का प्रियोग करती है जो की पुलिस के द्वारा प्रियोग की जाने वाली सबसे महेंगी कार है इसकी कीमत लगबग 9 करोण 20 लाक है ये सिर्फ 2.5 सेकिंड में ही जीरो से ले करके 100 का प्रियोग करती है जो की अपने आप में एक स्पैशल और सूपर कार मानी जाती है इसका प्रियोग ज्यादा तर क्रीमिनल मामलों के लिए किया जाता है ये कार सिर्फ 3.5 सेकिंड में जीरो से ले करके 100 किलोमेटर की स्पीड पकड़ सकती है और इस कार की टॉप स्पीड 354 किलोमेटर प्रती घंटा मानी जाती है